नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने जाति आधारित गणना करवाने के बाद आरक्षण दे दिया है, लेकिन आरक्षण लागू कब होगा यह सवाल है। और जो विद्यार्थी पढ़ाई करते हैं और सरकारी नौकरी की चाहत रखते हैं तो ये खबर उनके लिए है कि कब आरक्षण लागू होगा और कब से उनको फायदा मिलेगा। पूरी जानकारी आपको विस्तार से देते हैं। Bihar में जातीय सर्वेक्षण के बाद आरक्षण प्रतिशत बढ़ाने का निर्णय लिया गया है। इससे संबंधित प्रस्ताव विधानमंडल से पारित कर राजभवन को भेजा जा चुका है। अब ऐसे चर्चा है कि राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर की ओर से इस प्रस्ताव को जल्द ही फैसला ले लिया जाएगा। इसके साथ ही Bihar में सियासी हलचल तेज हो गई है। क्या आज Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर Bihar विधान मंडल के दोनों सदनों से सर्वसम्मति से पारित संशोधित आरक्षण संबंधी विधेयक पर मुहर लगा देंगे? यह चर्चा राजनीतिक गलियारों में इसलिए भी है कि सरकार की ओर से यह बिल राज्यपाल के यहां सहसम्मति से लिए गए बिल को भेज दिया है। ऐसे में आज क्या इस पर फैसला लिया जाएगा? मुख्यमंत्री nitish kumar ने जो है इसको लेकर अपनी बड़ी बात कही है। एक कार्यक्रम में मुख्यमंत्री nitish kumar ने इस बात को दोहराते हुए कहा है कि अमूमन राज्यपाल किसी भी बिल को विचारा रख सकते हैं, मगर यह कोई मनी बिल तो है नहीं कि जिस पर विचार करने की जरूरत है। और दूसरा बड़ा कारण यह है कि यह राजनीतिक आधारित एक विधेयक है जिसमें समाज के निचले पायदान पर रहने वाले लोगों को मुख्य धारा में लाने की बात है। दूसरा बड़ा कारण यह है कि बीजेपी ने न केवल इस बिल का समर्थन किया है, बल्कि यहां तक कह डाला है कि पाँच प्रतिशत अतिरिक्त अति पिछड़ों को और आरक्षण देकर आरक्षण का प्रतिशत अस्सी कर दिया जाए। इस वजह से संशोधित बिल के में बेवजह कोई देर नहीं होना संभावना जताई जा रही है। और जैसे ही राज्यपाल के हस्ताक्षर होंगे उस तिथि के बाद सरकारी नियुक्तियों में आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को आरक्षण की बढ़ी हुई सीमा का लाभ मिलेगा। नीतीश सरकार ने आरक्षण की सीमा बढ़ाने के पहले काफी होमवर्क किया था। इसके लिए हर स्तर पर पुख्ता इंतजाम किया गया है। सबसे पहले nitish kumar ने सरकार ने जातीय सर्वे करा कर जातियों की वर्तमान जनसंख्या की पड़ताल की। इस सर्वे को हाईकोर्ट से इजाजत मिलने के बाद पूरा किया गया। ऐसे इसलिए कि बगैर जनगणना कराए तमिलनाडु सरकार ने जब आरक्षण की सीमा बढ़ाई थी तो कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया था। आरक्षण की सीमा पैंसठ प्रतिशत करने के पीछे एक सकारात्मक वजह तैयार कर ली थी, या वह यह है कि केंद्र सरकार ने भी पंद्रह प्रतिशत स्वर्ण गरीब लोगों के लिए दस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान रखा है। लगभग पचहत्तर पैंसठ प्रतिशत था और उसको बढ़ाकर मुख्यमंत्री nitish kumar ने उसको दस परसेंट बढ़ा दिया है और पचहत्तर प्रतिशत कर दिया है। और ऐसे में अब यह देखने वाली बात होगी कि Bihar में आरक्षण का जो दायरा बढ़ाया गया है तो उसका फल कब से मिलेगा, ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन मुख्यमंत्री nitish kumar ने इस बिल को दोनों सदनों से पारित हुआ है और उसके बाद राज्यपाल के हस्ताक्षर के लिए राजभवन गया है। देखना होगा कि कब तक राज्यपाल जो हैं उस पर हस्ताक्षर करते हैं और उसके बाद से ही तुरंत जो कहा जाए कि आरक्षण के जो फायदे हैं वो मिलने शुरू हो जाएंगे। बड़ी News4Nation के साथ नमस्कार।